Hello everyone, welcome back to Martina's activity. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे हो, मैं भी अच्छी हूँ। अभी 11 हो रही है, still good morning to all of you. मैं आज यहीं से स्टार्ट कर रही हूँ अपना डे आप लोगों के साथ। तो चलिए डायरेक्ट जाती हूँ किचन में। और आज सुबह से व्लॉग नहीं बनाई, थोड़ा मुझे लेज़ी लेज़ी लग रहा था तो वीडियो स्टार्ट नहीं की। डेली वही टिफ़िन स्कूल क्या ही। तो चलिए दिखाते हैं, किचन में चलते हैं। और पहले रुकिए, पहले मैं किचन में जाकर पूरा वेजिटेबल्स वगैरह क्लियर करूँ, फिर दिखाती हूँ आप लोगों को। किचन में आके मैं सब वेजिटेबल्स भी कट कर ली। यहाँ पे करेला और ये आलू, ये सब्जी बनाऊंगी करेला आलू का, ये अनियन डालूंगी उसमें, ये मसाला देके आज बनाऊंगी। और यहाँ पे ये नेनुआ है, ये कट कर ली। और यहाँ पे चना दाल भिगाई, नेनुआ और चना दाल दे करके बनाऊंगी इसे। और यहाँ पे है थोड़ा सा सोयाबीन, सोयाबीन की वरी। ये वाला साग आप लोग खाते हो बताना। देखिए ये इस तरीके का दिखता है। हमारे यहाँ पे इसे नोनिया साग बोलते हैं। ये थोड़ा खटास खटास लगता है खाने में, बहुत टेस्टी लगता है। मगर इसे भी क्लीन करना है। मैं कल लाई थी बाज़ार से, तो ढाल के रखी हूँ, मम्मी फ्री होके इसे क्लीन करेगी। मुझे क्लीन करना नहीं आता है ये, पता नहीं ये कैसे क्लीन होता है, पर टेस्टी बहुत लगता है, खाती तो हूँ। आप लोगों के वहाँ पे ये क्या नाम से जाना जाता है बताना तो मुझे, थोड़ा कमेंट करके बोलना मुझे। आज मैं सब फटाफट <laughs> कटिंग करके ही शेयर की <clears throat> आप लोगों से, क्योंकि काफ़ी लेट हो गया, 11:30 हो रहा है। वो नाश्ता करने के बाद हम लोग सब बैठ के पंचायती कर रहे थे, <laughs> बातें कर रहे थे, टाइम का पता ही नहीं चला, तो इसीलिए सोची फटाफट कटिंग कर लूँ। आज चना दाल, नेनुआ और करेला का सब्जी बनाऊंगी लंच के लिए। डिनर के लिए देखते हैं क्या करेंगे, समझ में नहीं आ रहा है। Let's see. Weather भी कैसा अजीब है ना, मीन्स क्लाउडी हो रहा है, कभी धूप कभी गर्म कभी बदन ठंडा हो जाए, समझ ही नहीं आ रहा है वेदर, एकदम अजीब सा वेदर हो रखा है। ये 3-4 दिन हो गया वेदर ऐसा ही है, क्लाउडी होके हैं सुबह से, बट हवा वगैरह कुछ नहीं है अच्छा नहीं लग रहा है ऐसे। ये तो और भी बीमार कर देगा लेज़ी लेज़ी वेदर ऐसे वेदर में मन करता सिर्फ़ लेज़ी लेस करके बेड में लेटी रहूँ। <laughs> तो चलिए फटाफट कुकिंग करूँ। कुकिंग शेयर करूँ आप लोगों से? नहीं ना, डेली करती हूँ, वही एक ही चीज़। चलिए आज कुकिंग कर लूँ उसके बाद। हस्बैंड अभी गए हेयर कट करवाने के लिए, मैं अकेली ही हूँ। तो आएँगे तो फिर चाय पीऊँगी। क्यों? एनर्जी ड्रिंक बीच में इन बिटवीन थोड़ा बहुत चाहिए ना। तब तक मैं चाय बना के रखती हूँ, आने दीजिए।
अभी ऑलमोस्ट वन थर्टी हो रही है और मेरी कुकिंग कंप्लीट हो चुकी है। एंड बस ये नीम, ये बताबी नींबू है, इसे पमलो भी बोला जाता है। हम लोग तो यहाँ पे बताबी नींबू या फिर बंगाली में बाताबी नींबू बोलते हैं। इसका हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही अच्छा है और खाने में भी टेस्ट लगती है, बट बहुत छोटी निकल गई देखिए। बाहर से कितना बड़ा लग रहा था, उसे पूरा पील करने के बाद कितना छोटा सा निकला है, बहुत छोटा निकला है। एंड इसे अगर हम अच्छा से इसका पूरा स्किन को डिस्कार्ड करके इसका सिर्फ फ्लैश अभी निकालूँगी तो और भी कम हो जाएगी, बहुत कम, एकदम रेड है, एकदम रेड। वो औरत बोली ही थी वो जिससे मैं ली थी तो बहुत मीठा होगा, तो देखते हैं अब खाकर। देखने में तो बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है, देख के तो लग रहा है कि मीठा होगा, अब खाने के बाद ही पता चलेगा। ये बहुत अच्छा लगता है, और स्पेशली जिन लोगों का फ़ीवर हो गया है, फ़ीवर के बाद जो हम लोगों का एक मुंह का टेस्ट बड ख़राब हो जाता है ना, उन लोगों के लिए भी ये बहुत अच्छा है। थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट, थोड़ा सा शुगर, थोड़ा सा चाट मसाला, ये सब डाल के आप खाओ, थोड़ा पेपर पाउडर, बहुत अच्छा लगता है बहुत। और जिन लोगों का वो लीवर बढ़ जाता है, जॉन्डिस होती है, उन लोगों के लिए तो दी बेस्ट है ये, बहुत ज़्यादा ही बेस्ट है। डॉक्टर्स भी बोलते हैं ये खाने के लिए, तो it's good all around, it's a good thing. तो देखिए मैं निकाल चुकी, कितना कम हो गया। अब मैं थोड़ा सा हाफ टी स्पून शुगर दे रही हूँ और थोड़ा सा black salt means rock salt, जिसे काला नमक भी बोलते हैं हम लोग, बंगाली में बीटनून बोलते हैं, तो वही दे रही हूँ। और इसमें मैं चिली वगैरह पेपर पाउडर नहीं दूँगी, क्यों बेटी भी खाएगी ना, तो इसीलिए अवॉइड करती हूँ, वरना अच्छा लगता है थोड़ा सा पेपर पाउडर या फिर थोड़ा रेड चिली पाउडर, बहुत अच्छा लगता है और भी फ्लेवर देता है। तो चलिए अब मैं अच्छा से नहा के फ्रेश होके तब आती हूँ।
देखिए आज का लंच, चना दाल एंड नेनुआ। यहाँ पे है सोयाबीन सोयाबीन की बड़ी एंड दिस इज़ करेला चचुरी, जिसे करेला की सब्ज़ी भी बोलते हैं, और ये चावल। आज का बहुत ही सिंपल लंच मेन्यू है। देखिए हमारा घर का हालत बारिश होने से क्या होता है। बेटी जब स्कूल से आई है तो पूरा छतरी वगैरह खोल के रखी। तो चलिए हम लोग लंच कर लेते हैं और आज का वीडियो यहीं तक। अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कमेंट शेयर कर देना। जो मेरे चैनल पे नए हो वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, जो फेसबुक से देख रहे हो फॉलो कर दो मेरे पेज को। और फ्रेंड्स, हम लोग न्यू कंटेंट क्रिएटर है, हमारा कोई फैमिली कोई फ्रेंड्स इस प्लेटफॉर्म में पहले से नहीं है। आप ही लोग हो सब कुछ हमारे लिए। आप लोग चाहोगे तो अपना प्यार और सपोर्ट से मुझे आगे तक ले जा सकते हो। तो प्लीज़ मुझे बहुत मन है अच्छा अच्छा वीडियोस बनाऊँ और आप लोगों के लिए ले आऊँ, तो सपोर्ट करना। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए दिन नए वीडियो के संग। तब तक आप लोग भी सावधानी से रहो। टेक केयर, टाटा।